साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है सत्संग का प्रभाव। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, पुराने समय की बात है, एक राजा बड़ा सनकी था। एक बार सूर्य ग्रहण लगा तो राजा ने राज पंडितों से पूछा कि सूर्य ग्रहण क्यों होता है। तो पंडित जी बोले कि राहु के सूर्य को ग्रसने से। राजा ने राज पंडितों से पूछा कि राहु क्यों और कैसे ग्रसता है और बाद में सूर्य कैसे छूटता है। जब राजा को अपने इन प्रश्नों के संतोषजनक जवाब नहीं मिले तो उसने आदेश दिया कि हम खुद सूर्य तक पहुंचकर सच्चाई पता लगाएंगे। एक हजार घोड़े और घुड़सवार तैयार किए जाएं। अब राजा की इस बात का विरोध कौन करता। राजा का वफादार मंत्री भी चिंतित हुआ। मंत्री का बेटा था वज्रसुमन। उसे छोटी उम्र में ही सारस्वत्य मंत्र मिल चुका था, जिसका वह नित्य श्रद्धापूर्वक जप करता था। गुरुकुल से मिले संस्कारों, मौन व एकांत के अवलंबन से तथा नित्य ईश्वर उपासना से उसकी बुद्धि सूक्ष्म हो गई थी। वज्रसुमन को जब पिता की चिंता का कारण पता चला तो उसने कहा, पिताजी मैं भी आपके साथ यात्रा पर चलूँगा। तो पिता ने कहा, बेटा राजा की आज्ञा नहीं है, तू अभी बहुत छोटा है। वज्रसुमन बोला, नहीं पिताजी, पुरुषार्थ एवं विवेक उम्र के मोहताज नहीं है। मैं राजा को आने वाली विपदा से बचाकर ऐसी सीख दूंगा जिससे वो दोबारा कभी ऐसी आज्ञा नहीं देंगे। मंत्री ने कहा, अच्छा ठीक है, पर जब सभी आगे निकल जाएं तब तू धीरे से पीछे पीछे आना। राजा सैनिकों के साथ निकल पड़ा। चलते चलते राजा का काफिला एक घने जंगल में फंस गया। तीन दिन बीत गए। भूखे प्यासे सैनिकों और राजा को मौत साफ दिखने लगी। हताश होकर राजा ने कहा, सौ गुनाह माफ है, किसी के पास कोई उपाय हो तो बताओ। मंत्री ने कहा, महाराज इस काफिले में मेरा बेटा भी है, उसके पास इस समस्या का हल है, आपकी आज्ञा हो तो। राजा ने कहा, हाँ हाँ, उसे तुरंत बुलाओ। वज्रसुमन बोला, महाराज मुझे पहले से पता था कि हम रास्ता भटक जाएंगे, इसलिए मैं अपनी प्रिय घोड़ी को अपने साथ लाया हूँ। इसका दूध पीता बच्चा घर पर है। जैसे ही मैं इसे लगाम से मुक्त करूंगा वैसे ही यह सीधे अपने बच्चे से मिलने के लिए भागेगी और हमें रास्ता मिल जाएगा। ऐसा ही हुआ। सब लोग सकुशल राज्य में पहुंच गए। तो राजा ने पूछा, वज्रसुमन तुमको कैसे पता था कि हम राह भटक जाएंगे और घोड़ी को रास्ता पता है? यह युक्ति तुम्हें कैसे सूझी? तो वज्रसुमन बोला, राजन सूर्य हमसे करोड़ों कोस दूर है और कोई भी रास्ता सूरज तक नहीं जाता, अतः कहीं ना कहीं फंसना स्वाभाविक था। दूसरी बात, पशुओं को परमात्मा ने यह योग्यता दी है कि वे कैसे भी अनजान राह में हो, उन्हें अपने घर का रास्ता मालूम होता है। यह मैंने सत्संग में सुना था। तीसरी बात, समस्या बाहर होती है, समाधान भीतर होता है। जहाँ बड़ी बड़ी बुद्धियाँ काम करना बंद कर जाती हैं, वहाँ पर गुरु का ज्ञान, ध्यान और सुमिरन राह दिखाता है।
अगर आप बुरा ना माने तो मैं आपको एक बात कहूँ। राजा ने कहा, निसंकोच कहो। तो वज्र सुमन बोला, राजन, अगर आप ब्रह्म ज्ञानी संतों का सत्संग सुनते, उनके मार्गदर्शन में चलते तो आप ऐसा कदम कभी ना उठाते। अगर राजा सत्संगी होगा तो प्रजा भी उसका अनुसरण करेगी और उन्नति होगी, जिससे राज्य में सुख, शांति और समृद्धि बढ़ेगी। तो राजा वज्र सुमन की बातों से बहुत प्रभावित हुआ और बोला, मैं तुम्हें एक हज़ार स्वर्ण मोहरे पुरस्कार में देता हूँ और आज से अपना सलाहकार मंत्री तुम्हें नियुक्त करता हूँ। अब मैं भी तुम्हारे गुरु जी के सत्संग में जाऊंगा, उनकी शिक्षा को जीवन में लाऊंगा। इस प्रकार एक सत्संगी किशोर की सूझबूझ के कारण पूरे राज्य में अमन, चैन और खुशहाली छा गई। साध संगत जी, सोचिए अब सत्संग क्यों ज़रूरी है। गृहस्थ जीवन में मनुष्य काम, क्रोध और अहंकार के वशीभूत रहता है, क्योंकि परमात्मा का चिंतन मनन ना कर पाने से वह माया के प्रभाव में रहता है। इसी कारण दूसरों के दोष में हम ज़्यादा आनंद लेते हैं, जबकि ऐसा करने से हमारा मन अत्यंत दूषित हो जाता है और इस मन में हम दूसरों के दोषों का कूड़ा भरकर इसे कूड़ादान बना लेते हैं। उत्तम जीवन के लिए हमें दूसरों के दोष नहीं, स्वयं के दोष देखने चाहिए, ताकि हम अपने दोषों को खुद सुधार सकें। यही हमारे लिए उत्तम व्यवस्था होगी। बिना गलती किए कोई महान नहीं बनता, इसलिए खुद के दोषों को ढूंढ कर उन्हें दूर करने का उपाय करें। जो बदला जा सके उसे बदलें, जो बदला ना जा सके उसे स्वीकारिए, जो स्वीकारा ना जा सके उससे दूर हो जाइए, लेकिन खुद को खुश रखिए, क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। अपने दोषों को दूर करने के लिए सत्संग का सहारा लें। सत्संग से आचरण और विवेक तत्काल बदल जाते हैं। अगर नहीं बदले तो या तो सत्संग नहीं मिला या हम सत्संग में नहीं गए। कथा में रुचि नहीं होती तो स्पष्ट है कि हमारा अंतःकरण बहुत ही दूषित है। उसे नाम जप के अभ्यास से साबुन रूपी घोल में खूब रगड़ रगड़ कर धोएं। तुलसी पूरब पाप ते हरि चर्चा न सुहाए, जैसे ज्वर के जोर ते भूख विदा हो जाए। भजन में रुचि नहीं हो तो भी भजन करते रहो। भजन करते जैसे जैसे अभ्यास होगा वैसे वैसे पाप नष्ट होते हैं और फिर हमें सत्संग से उत्तम कुछ भी नहीं भाएगा। जब हम सत्संग, भजन, चिंतन, मनन के सागर में डूबेंगे तो इससे सुंदर हमें कोई सागर नहीं लगेगा। संसार के सारे सुख तुच्छ लगने लगेंगे। संसारिक कार्य करते करते उसमें उलझ जाते हैं तो संसारिक माया का जहर चढ़ जाता है। वह जहर सत्संग में जाने से ठीक हो जाता है। इसीलिए सत्संग में ज़रूर जाइए। कई लोग सत्संग में जाते हैं फिर भी उनका प्रश्न होता है कि सत्संग का असर क्यों नहीं होता। एक शिष्य गुरु के पास आकर बोला, गुरुजी हमेशा लोग प्रश्न करते हैं सत्संग का असर क्यों नहीं होता।
मेरे मन में भी ये प्रश्न चक्कर लगा रहा है। अब गुरुजी तो सम्यज्ञ थे। गुरुजी बोले, वत्स जाओ, एक घड़ा मदिरा का ले आओ। शिष्य तो मदिरा का नाम सुनते ही अवाक रह गया। गुरु और शराब? शिष्य सोचता रह गया। गुरु ने कहा, क्या सोच रहे हो, जाओ एक घड़ा मदिरा ले आओ। शिष्य गया और एक छला छल भरा मदिरा का घड़ा ले आया। गुरु के सामने रख बोला, आज्ञा का पालन कर दिया गुरुजी। अब गुरुजी बोले, ये सारी मदिरा पी लो। शिष्य अचंभित। गुरु ने कहा, शिष्य एक बात का ध्यान रखना, पीना पर शीघ्र कुल्ला कर देना, थूक देना, गले के नीचे मदिरा मत उतारना। शिष्य ने वही किया। शराब मुंह में भरकर तत्काल थूक देता। देखते देखते घड़ा खाली हो गया। आकर बोला, गुरुदेव घड़ा खाली हो गया। गुरुजी ने कहा, तुझे नशा नहीं चढ़ा? तो शिष्य बोला, गुरुदेव नशा तो बिल्कुल नहीं चढ़ा। गुरु ने कहा, मदिरा का पूरा घड़ा खाली कर दिया और नशा नहीं चढ़ा। शिष्य बोला, गुरुदेव नशा तो तब चढ़ता जब मदिरा गले से नीचे उतरती, गले के नीचे तो एक बूंद भी नहीं गई, फिर नशा कैसे चढ़ता? तो गुरुजी बोले, बस फिर सत्संग को भी हम ऊपर ऊपर से जान लेते हैं, सुन लेते हो, गले के नीचे तो उतरता ही नहीं है, व्यवहार में नहीं लाते तो प्रभाव कैसे पड़े। गुरु के वचन को केवल कानों से नहीं, मन की गहराई से सुनना, एक एक वचन को हृदय में उतारना और उस पर आचरण करना ही गुरु के वचनों का सम्मान है। पांच पहर धंधा किए, तीन पहर गए सो, एक घड़ी न सत्संग किया तो मुक्ति कहाँ से होई। इसीलिए सत्संग में जाकर पूरा ध्यान अपना सत्संग में ही लगाएं। अगर आज की ये साखी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी के साथ। साथ संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.